लाइफ में आशावादी रहना कितना important है और जब दो लोग मिलते हैं तो एक दूसरे के action से वो एक दिस्टरों को inspire करते हैं अच्छी लाइफ चीने का तरीका वो एक दिस्टरों को बताते हैं इस message के साथ आज की movie आती है आज की movie में cast away on the moon ये 2009 की Korean movie आपको मैं explain करने माला हूँ ये Korean love story है और इसकी I am deviating 8.1 है सुसाइट करने का एक fail attempt करकर ये आदमी किस तरह से जंगलों में रहता है और फिर इसका life में क्या change आता है ये हम इस movie में देखेंगे तो चलिए शुरू करते है मूवी स्टार्ट होती है और वहाँ एक breach हमें दिखाया गया है इस breach पर हमारा main character खड़ा होता है इसका नाम हम James रखेंगे James ने अमनी credit card company को call किया होता है उनसे उस पर कितना debt है ये वो पूछ रहा होता है उस और बहुत सारा करज़ा होता है James बहुत ही depressed होता है और जीने के लिए उसके लिए कुछ भी बचा नहीं होता तो इसलिए अब वो पानी में खुच जाता है जब इसकी हाग खुलती है तो वे शोर पर आ चुका होता है जब वो उटता है और आसपास देखता है तो खुच से ही कहता है कि वो ढंग से मर भी नहीं सकता रिवर की किनारे पर वो आ गया होता है वासे उसे पुरी सीटी दिख रही होती है फिर वो एक बिल्डिंग दिखता है और अपने आप से कहता है कि उस बिल्डिंग से अगर मैं चलांग लगूँगा तो मैं हंडेट बसे मर जाओंगा अब जिस किनारे पर होता है उस पर व उसे city में जाना होगा तो यह ज़्यादा distance नहीं है पर James को तेरना नहीं आता अब इसे problem है तो रात में वही सो जाता है जब सुभा होती है तो एक boat उसे दिखती है उसे हाथ देने लग जाता है एक tourist boat होती है तो tourist को लगता है कि मुझे wave कर रहा है तो वो भी wave कर देता है यह boat फिर आगे चली जाती है जैंस पर एक काठी लेता है और किनारिक की sand होती है उस पर लिखता है कि help यह उसे बहुत stupid लगता है क्योंकि वह city की middle में होता है यह cast away movie की तरह होता है तो उसने यह देखी होती है तो इस वह amazing लगता है अब वो decide करता है कि वह किसी को call करेगा और उ पुलिस को बताता है कि मैं city के बीच में एक deserted island में हूँ यह सुनकर पुलिस को believe नहीं होता क्योंकि यह इसकी location नहीं बतावाता पुलिस फिर phone रख देती है next call यह फिर अपनी girlfriend को कहती है next call फिर अपने girlfriend को यह करता है उसकी girlfriend कहती है कि मैं और तुमारा जो भी सब relationship थी अब स अब कुछ खतम हो चुकी है तुमें भी मुझे अप छोड़ देना चाहिए मुझे फिर से call मत करना यह कहे कर इसका call वो काट देती है James को कोई friend नहीं होती उसकी कुछ family नहीं होती वो किसी और को call भी नहीं कर सकता फिर उसे एक daily marketer का call आता है यह उसे कुछ sale करना चाहते है यह उसे बताना चाहता है कि मैं एक island पर हूँ वहाँ पर मुझे help की जरूरत है पर daily marketers किसी की भी नहीं सुनते और उसको यह offer बता ही दे रहे होते हैं यह बताते बताते फोन की battery खतम हो जाती है अब James के पास कुछ option नहीं रहा तो तेरने की कोशिश करता है वो अपने आप स और पाने में कुछ जाता है जब वो डूबने लग जाता है तब उसे flashback आने लग जाते है इसमें first flashback हमें जो दिखाया गया है यह उसका फादर का है उसके फादर उसे पोलते है कि तुम बाकी बच्चों की तरह क्यों नहीं तेह सकते है यह जब उसके फादर उसे कह रहे ह तो स्विंग पूल में डूब रहा है ऐसा उसे लगता है नेकसिन में भी जॉब इंटरूर चल रहे होती है और उसके जो स्विंग पूल में ही डूब रहा होता है इसके जो entrance exam थी उसके जो score थे वो भी बहुत कम थे और पीसले company में वो जॉब नहीं कर बाया नेकसिन में फ है और अब यह डूबता चला जा रहा है ऐसा उसे लगता है इस scene का इस movie के लिए बहुत ही जादा significance है उसके फादर जो थे इसे हमेशा कुछ लड़कों से compare करते रहती थे वो पढ़ाय में भी उतना अच्छा नहीं था फिर भी उसे job करना बढ़ा और इसमें वो डूबता जला गया उसके life में किसी ने भी उसे accept नहीं किया था वो जैसा था वैसा किसी ने भी उसे नहीं देखा था और यह अपने आपको भी यह बता नहीं पाया कि किस चीज में वो सही है किस चीज में गलत है जब वो relationship में गया तो emotional support अपनी girlfriend से वो उतना अच्छे से नहीं रह प होता है वो जंगल में आता है अपने टाय को बान देता है और इससे वो suicide करने वाला होता है जब वो यह suicide कर रहा होता है तो civil defense corp यह पूरी city को potz कर देते है किसी को हिलने का allowed नहीं होता यह security drill होती है एक साल में यह दो बार करते है James एक impulse में होता है और suicide करने वाला होता है प जब वो छोटा था तो यह full खाता था इसे अब भूग भी बहुत सारी लगी है तो इस full coat टेस्ट करता है वो कहता है कि बहुत दीन गुजर गए इसे खाते हुए यह इतना sweet है कि मुझे रोना आ सकता है और सच मुझ में यह रोने भी लग जाता है इसे पानी की वैस लगती हैं तो नदी का ही पानी पी लेता है अब बहुत ही भूग लगी होती है तो वहाँ मश्रूम उसे दिखते हैं यह जो मश्रूम है पॉजनस हो सकते है वो अपने आपसे कहता है कि मुझे मर नहीं यह खाकर भी में मर सकता हूं यह खा लेता है पर यह कोई पॉजनस विगरा होते हैं ठोड़ी देर बाद वह अपने लिए आग बनाना चाहता है तो लकडि को गिसता है टॉम हैंग्स की कास्ट अब मुवी में दिखाया गया था कि वह लकडिक को गिसता है और आग जनरेट करता है पर यह कर नहीं भाता वो केहता है कि यह सब जूट है फिर वह सिगर जो की जरूरत नहीं है उसे जो भी खाने को मिले वो खा रहा है नदी का पानी भी रहा है उसे अपने आपको वाम रखने के लिए फायर भी है अब उसे वर्ल्ड से कुझ भी नहीं चाहिए तो शोर के पास वो आता है और वर्लड को फिंगर देता है इस आईलन्ड पर एक पर यह भी करने पाता इस आइलन पर स्वान्स होते है इसको मानने कोशिश करता है पर भाग जाते है फिर मश्रूम खाकरी उसे गुजरा करना पड़ता है एक स्टीक लेकर फीश को पकड़ना जाता है पर यह स्टीक उसके पेर में घुश जाती है जाड के उपर बर्स ने अं हेल्स हो दो रहाता है पर इसे शैंपू की बॉटन मिली थी इससे वो अपने बालों को शैंपू करता है जब यह शैंपू के केमिकल्स पाने में मिक्स हो जाते है तो इससे जो फीश होते है वो मर जाते है यह तेरकर ऊपर आ जाते है फिर यह फीश को लेता है और अब इसक यह वो खहता है यह फेक ग्रास्पे फुलों के वीच में स्वया हुआ हमें दिखता है कि अब बहुत द्युत जोगा हो इतना जादा बॉर्डम बहुत ही अच्छा है यह बहुत ही पिसफुल मेंसुस करता है अब नेकसिन आता है और इस मुवी का एक नया कैरेक्टर हमें इं पेज यही पड़ा होता है इसके ही रूम में, फिर यह हमें एक computer screen पर दिखाए गई है, यह हमसे कहती है कि internet पर मैं कुछ भी बन सकती हूँ, उसके website होती है, जिस पर वो blogging type अपने images डालती है, वहाँ comics पर अपने काम करती है, इसका कहने का मतलब होता है, यह हमेशा internet से अलग life में इसे डाल सकती हूँ, यह सब online ही है, पर फिर भी इसे satisfaction देता है, हम जब इसे नजदीक देखते हैं, तो इसके forehead पर जला हुआ निशान होता है, इसके साथ कुछ हास्ता हुआ था, और उसके बाद से वो इस रूम से गई ही नहीं है, इसकी मदर घर से बहार जाती है, त फिर भी में मेरे रूम से बाहर नहीं गई, उसका schedule फिर वो हमें कहती है, वो कहती है, कि मैं उठती हूँ, और फिर मैं steps लेती हूँ, उसके पास एक walking machine होती है, जिस पर वो अपने health का खयाल रखती है, वो भी breakfast करती है, और इसके बाद फिर से चलती है, वो अपने computer में काम क करने के बाद फिर से specified package जो food होते है, उसमें इसे ही खाना खाती है, इसके बाद फिर से exercise करती है, और रात में भी exercise करकर इस होती है, रात में इसे एक hobby होती है, जिससे वो तारे दीखती है, उसे moon बहुत ही पसनाता है, क्योंकि वो अकेला होता है, जिस तरह से ही अकेली है, वो कहती है, कि moon पर अगर कोई होगा, तो कभी अकेला नहीं होगा, क्योंकि वहाँ कोई और लोग ही नहीं है, यह फिर हमें एक TV देखती है, और कहती है, कि मैं रात में सोने से पहले hypnotize होकर सोती हूँ, इस TV में एक वीडियो लगाती है, और फिर वो सो जाती है, हमने पहले दिखा था, कि Civil Defense Corps जो होता है, वो पूरी city को freeze कर देता है, उसी तरह से आज भी यह city freeze हो चुकी है, तो रोज कोई city देखना आच्छा लगता है, यह साल में दो बार आता है, तो अपनी खिड़की को खोल लेती है, और city को देखती है, ऐसे उसे देखना पसन नहीं आता, क्य जो कि बहुत सारे लोग वहा होते है, अब वहाँ कोई भी लोग street पर नहीं देखते है, और वो city को peacefully देख सकती है, वो wish करती है, कि इसी तरह से पूरा world freeze हो जाए, जब वो city को देख रहे होती है, तो James इस आइलन पर रह रहा है, इसको भी यह देखती है, James जब suicide कर रहा था यह वही परल है, तो इसे वो देख लीती है, इससे वो डर जाती है, और अपने camera से दूर हो जाती है, रात में जो वो sony के try करती है, वो sony पाती है, उसने जो देखा है, उसे भूलनी पाती है, रात में वो फिर से island में देखती है, और James को ढूनती है, इस बार James world को finger दे रह हुदा। और उसे यह नहीं चाहिए, उसके जो लाइफ है यह यह अब बहुत ही फिस्पूल है और अब यहां से उसे नहीं जाना इसलिए अब इस शीप से वो ठुप जाता है जंगल में चलते-चलते कि ये noodles उसे खाने हैं हमसे कहता है कि एक noodles के bag ने मुझे लाल सा में डाल दिया है ये इससे obsessed हो जाता है ये जो bag होता है इसको सुंगता है जब सोता भी है तो इसके ही सबने उसे आते है अब उसे लगता है कि इस island बेभी वो noodles बना सकता है उसके आसपास जो भी सब plants होते है उनमें से वो grains वगरा निकालता है और इससे वो try करता है पर वो करनी बाता जब वो रात होती है तो regret करता है वो सोचता है कितनी बार life में मुझे ये noodles खाने को मिला था पर मैं हर बार ना कहे देता था छोटा होता है उसकी माँ उसे खिला दी है फिर वो ना कहता है अपनी फ्रेंड के साथ वो बाहर जाता है तब वो आलक flavor की noodles लेता है हमारी life को किस तरह से हम granted लेते है इसका ये best example है जो चीज हमारे सामने होती इसका importance हमें कभी भी नहीं होता अब वो हार जाता है और जो मसाले का packet था उसे वो देखता है वो सोचता है कि अगर वो इसे खा ले तो इसी craving मीट सकती है पर अपने आपको रोक लेता है वो जब सोया होता है तब उसे कभूदर के आवाज आती है उसे फिर idea लगती है वो कहता है कि यह जो कभूदर है यह seeds वेगराई खाते है और यह इसको digest नहीं कर बाते है कभूदर कि जो भी सब टट्टी होती है तो इसमें उसे बहुत सारे seeds मिल सकते है इसे अब वो scrap करने लग जाता है इसे scrap अपने credit card से करता है वो कहता है कि इस तरह से credit card ने मुझे help की अब वो इस सब टट्टी को gather कर लेता है और इसके farming करने माला होता है यह अब सोचने लग जाता है कि कहां वो farm कर सकता है एक ideal जगा और ढोनने लग जाता है उसे land फिर मिल जाती है और फिर उसे लगता है कि हमें fertilizer की भी ज़रूरत पड़ेगी वो जो poop करता है इससे वो fertilizer की तरह use कर सकता है वो कहता है कि मुझे अब healthy खाना पड़ेगा इसे मैं बहुत सारा fertilizer ready कर सकता हूँ वो जब यह field ready कर रहा होता है तो वहाँ से उसे बहुत सारे पटर उठाने पड़ते है इसमें उसे बहुत ही मेनत लगती है वो कहता है कि जुरासिक पार्क में मस्क्यूटे से उसने डाइनसार बनाया था उसके चान से जाता थे वो demotivate feel करता है पर वो हार नहीं मानने वाला होता वो कहता है कि मेरे बास बहुत सारे टाइम है मैं और भी क्या करूँगा यह काम करको और वो बहुत ही स्वेटी हो जाता है यह स्वेट जो वो पोचने लग जाता है तो वो अपने स्वेट को यह टेस्ट करता है वो खुद salt generate कर रहा है इसा उसे लगता है और उसके बाद अपने आपको चाटने लग जाता है उसका जो सूट था इसे अपने प्राण्स को बचाने के लिए एक पुदला बनाता है वो कहता है कि यह सूट हमें पुदला ही बना देता है यह जब शांती से बेटा हुआ होता है तब इसे realize होता है यह जब सब वो कर रहा है यह hopeful है इसलिए यह सब वो कर रहा है फिरसे रोज हमें उसके room में दिखाई गई है यह जो भी सब उसके बात कर रहा था यह सब उसने देखा है बहुत सारी images उसने लिए इसमें वो अपने आपको चार्ट भी रहा है यह भी image होती है उसे यह alien लगता है वो कहती है कि क्या मैं इसके world को join कर सकती हूँ क्या मुझे invite करेगा इसे अब jam से बात करने का बहुत ही मन करने लग जाता है यह रात में अपने घर से निकल दिए अपने face लगरा को सब इसने cover कर लिया हता है security card को भी वो distract कर दिया है और वहाँ से चली जाती है थोड़ सा भी human contact उसे अच्छा नहीं लगता city से छुपते चुपाते वो एक breach पर आ जाती है उसके पास एक bottle हो थी है और इस breach से उसमें message डाल कर वो island में फेक दी थी है दूसरे दिन फिर वो camera से देखने लग जाती है James को ये note मिली या नहीं ये वो wonder करती है इसके बाद 3 मेने गुजर चुके है James जो है अब वो master हो चुका है इस nature में अच्छी तरीके से उप रह सकता है fishing कैसे करनी है ये उसे अब पदा है जाट पर चड़कर अंडे कैसे निकालने है ये भी उसे अब आने लग गया है वो fish अंडे खाते होए में दीखता है और उसके पास जो salt होता है ये उसका sweat होता है इस sweat इस bottle में वो भरके रखता है और इस bottle को चिड़कता है जब भी उसे salt की जरूरत होती है तीन मैने गुजर गये है और जब वो field में आता है तब उसे एक छोटा सा crop दिखता है इसे देखकर बहुत ही खुशी होती है और इसे अब उसे protect करना है इसलिए टूटे होई काच की bottles वेकरा वो ढूडने लग जाता है जब वो जंगल में घुमता है तब रोज का उसे message मिलता है इसमें hello लिखा होता है फिर वो river की shore तक आता है वो जिस पर उसने hello लिखा था वो wonder करता है ये कोन होगा अपने suit से वो पूतला बना होता है उससे वो बाते करता है वो कहता है कि मुझे कोई देख रहा है ये कोन हो सकता है ये वो wonder करता है वो shore पर एक stick से message लिखता है उस पर लिखता है कि तुम कैसी हो रोज जोती है तीन महीने तक इस message का wait कर रही होती है जब उसे message मिलता है तो बहुत ही खुश हो जाती है फिर से वो building से निकलती है और फिर से उसे message देने के चली जाती है जब उसे message देकर घर आ रही होती है तब उसे एक plan लिखता है इस पर बहुत ही beautiful fool होती है इस सिदख कर उसे बहुत ही peaceful messeuse होता है उसे नीन की हमेशा प्रॉल्म आती है पर अब ये फूल देखकर उसे नीन आने लग जाती है नैचरल स्लीप वो आज लेगी James को उसका मैस्टर मिलता है उस पर लिखा होता है फाइन थैंक्यू और आप कैसे हो James भी उसे फाइन थैंक्यू लिखता है James को फ्रेंड मिल चुका है तो उसे बहुत ही अच्छा रखता है वो इंगलिज बोलती है तो एक कोई भी हो सकता है James जब वंडर कर रहाता है तब उसे एक प्लांड में कौन का प्लांड उग गया है ये दिखता है ये बहुत लिखोश हो जाता है उसे कौन मिल चुके है और इससे वो नूडल्स बना सकता है रोज को पता है कि James को कह चाहिए उसे नूडल्स खाने होते है तो इसले एक डिलिवरी बॉय को कॉल करती है उसे उस आइलन पर जाकर वो डिलिवरी देने के लिए बोलती है उसे इस आइलन तक पोचने में बहुत इदिक्कत होती है फिर वो पोच जाता है James शुपा होता है उसके पास वो चला जाता है उसे कहता है कि एक औरत ने तुमारे लिए दिया है तीन डिफरेंट डिफरेंट फ्लेवर्स के नूडल्स रोज ने उसके लिए भेज़े होती है जब ये डिलूरी बॉय जाने लग जाता है तो अब James उसे रोग लेता है उसे कुछ कहता है और ये डिलूरी बॉय फिर वहाँ से चला जाता है ये डिलूरी बॉय फिर से रोज के पास आ जाता है हमें पता है कि रोज किसी के लिए भी दर्वाजा नहीं खोलती वो फिर जाने लग जाता है रोज फिर उसे रोग लेती है उसे कहती है कि क्या उसने कुछ बोला ये Deliory Boy कहता है कि उसने मुझे कहा कि ये जो नूडल्स है ये उसका होप है ये उसकी आशा है उसे noodles खाने हैं, इसी आशा पर वो जी रहा है ये फिर noodles का parcel रोज ले लिती है उसे बहुत ही tasty अब लगता है वो कहती है कि इसमें hope की taste है उसे भी अपने life में बेटर करना होता है उसे भी hope पर जीना होता है अब वो दर्वाज़ा खोलती है अपनी मदर वो कहती है कि मुझे कुछ सीड प्लान करने है कुंडिया वेगरा वो बुलवाती है और अपने room में ये प्लान करने लग जाती है वो फिर जेम्स को और एक message लिखती है उसने जो भी किया था इसके लिए वो sorry कहती है जेम्स किनारे पर एक drawing निकालता है जिसे वो शाक से बच रहा है ऐसा वो डिपिक करता है बहुत समय तक बहुत स्टेर रहा है ऐसा वो pretend करता है उसे पता नहीं रोज कब देखेगी इसे वज़े से उसे बहुत time तक ये करना पड़ता है अब ज़रा time गुजर चुका है और उसने जो कौन को रोग किया था अब उसके पास बहुत सारे आ चुके है अब वो अपने लिए noodles बना सकता है कौन वो निकालता है इसे वो dough बनाता है इसे cut करता है और boil करकर इसे वो noodles बना लेता है अबना मसाले का जो packet था इसे वो इसमें डाल देता है ये जब वो test करता है तो वो रोने लग जाता है उसने जो भी सब decide गया था अब उसने पा लिया है रोज भी ये देखकर खुश होती है उसे congratulations करती है रोज जो होती है वो एक छोटे से compartment में सोती है जब रात होती है तब उसे ये छोटा पढ़ने लग गया है वो बाहर आती है और बाहर आकर सोती है एवरेटेज जेम्स के efforts देखकर अब रोज भी कुछ अच्छा करने के लिए इंस्पार हो चुकी है उसके जो भी सब insecurities थी उसका नाम क्या है वो कहा से है क्या वो कोरिया से है यह सब वो वंडर करता है और कॉल पर वो बोल रहा है यह सब प्रिटेंड करता है वो फिर किनारे पर रिखता है कि तूं कौन हो उसे रोज के बारे में बहुत कुछ अब जानना है रोज बॉटल लेती है और ब्रीज से वो फेकने वाली होती है पर वो एक करने पाती है दूसरे दिन जब James पूरा आइलन धुनता है पर उसे बॉटल कहीं भी नहीं मिलती है रिजेक्शन का उसे दूख होता है और पुछता है कि क्यूँ क्यूँ उसने अपने आइडेंटिटी उसे नहीं बताई है जब रात होती है तो रोज अपना कॉम्पेटर दिख रही होती है उसकी जो एपसेट होती है जिस पर वो सब फोटो जगरा लगा थी है उसमें एक कॉमेंट में आगया होता है कि ये जो करी है ये सब फेक है रोज ने अपना फेस भी किसी और औरत से निकाल कर अपने फोटो पर लगया होता है कमेंट में एक आदमी इस वारत को जानता है और उसकी जो भी सब कम्यूनिटी है अब इसे गालिया वेकरा देने लग जाती है रोज हमें फिर से डिप्रेस्ट हो कर जिस जगा पर वो सो रही थी वहा सोही होई दिखती है फिर हमें तुफान आय हुआ दिखता है इस तुफान में जेम्स का जो डग होता है वो भी रिवर में चला जाता है उसे वो पकड़ कर रखने की बहुत ही कोशिश करता है पर वो कर नहीं पाता जेम्स के सब जो कौस विगरा थे वो सब अब मीट चुके है वो फिर अपने आप से कहता है यह बहुत ही कम था जो मैं पूछ रहा था पर नेचर उसे ये भी दे नहीं रहा है इसा उसे लगता है वो फिर शोर में रोज के लिए रिखता है कि भाड में जाओ थोड़ी दिर में वहाँ ओफिसस आते हैं ये जो आइलंड है इसको साफ करने के लिए वो वहाँ आय हुए होते है जेम्स फिर वहाँ से भागने लग जाता है उसे इसे आइलंड पर रुखना होता है क्योंकि यहां रोज का उसे मैसेज आता रहता है रोज से कॉंटक करने का यही एक लास तरीका उसके पास है इसलिए अब वो रेजिस्ट करता है हो सब इसके पीछे भागते है और उसे वो रिस्टिक कर लेते है उसे फिर वो बोर्ड में लेकर जा रहे होते हैं तो रोज यह देखती है रोज जहाँ से उसे देखती है यह city के दुसरे पार होता है रोज को हमेशा से James से मिलना था और इसके लिए अब वो नंगे पाव अपने बिल्लिंग से नीचे उतर जाती है जो चीजे अब उसने तीन साल में नहीं की है वो सब वो कर रही है लोकों से टकरा थी है स्टीट से भागते भागते जाती है इस city के दुसरी तरब तक वो पोच जाती है फिर भी उसे James ने मिल पाता James एक bus stop पर होता है उसे एक bus लेने के लिए आती है और इस bus में वो चड़ जाता है उसके पास जो wallet था उस wallet को scan करता है उसका credit card अभी भी काम कर रहा है यह देखकर उसे जरा सुकुन मिलता है कि वो अभी भी इस world में relevant है रोज figure out करती है कि James bus stop पर होगा भागती भागती वहाँ जाती है bus leave कर रही होती है इसी bus में James होता है वो उसके पीछे भागती है पर यह बहुत ही आगे जली जाती है वो street पर ही रोने लग जाती है फिर से हमें एक alarm बचता हो दिखता है और यह civil defense cop का होता है हमें पता है कि जब भी alarm बचता है तो पूरी city freeze हो जाती है जो लोग चाहा होते है वो ही रूख जाते है अब जिस bus में James है वो भी रूख चुकी है रोज भागते भागते जाती है और bus में आ जाती है James को spot करती है और पैचान मिलेती है James उसे पूछता है कि तुम कोन हो और वो अपना नाम उसे बता देती है जब city freeze होने का time खतम हो चुका है तो bus channel लग जाती है रोज गिर रही होती है पर उसे James हमा लेता है इन दोनों का हाथों में हाथ हमें दिखाई दिया गया है और अब ये साथ साथ रहने वाले है मूवी के last scene में हमें bus और moon दिखाया गया है वो moon के पाज आ रहे है एक दूसरे का साहरा अब उन्हें मिल चुका है यह हमें अब पता चलता है अब मैं आपको इस movie के ending के बारे में इस characters के बारे में कुछ बताना चाहता हूँ James जो था कि corporate में पूरे धर्या किसी घुश चुका था और इससे उसके life बरबाद हो चुकी थी उसको भी भी सही से job नहीं कर पाया relationship नहीं टिका पाया जब वो deserted island में आया तब उसे realize हुआ कि उसे जीने के लिए कितनी कम चीज़े लगती है उसे फिर से जीने के लिए hope आ गया उसे noodles खाने थे इसलिए उसने बहुत सार effort लिये उसे realize हुआ कि hard work और hope इन दोनों चीज़ों के साहरे वो इस life से जुन सकता है survival क्या होता है इसका बड़ा experience हो से आया था इसके opposite character rose थी उसके पास सब कुछ था पर फिर वी वो confined थी वो एक mentor block में थी और लोगों से बात नहीं कर पाती थी उसके साथ जब 3 साल पहले हद से हुआ था उसके बात से वो पूरी tessness हो चुकी थी दुनिया को वो एक fake crime जी रही है ऐसा वो दिखा रही थी जिस तरह से वो अकेली थी उसी तरह से James भी अकेला था अकेले बन पर वो उससे connect कर गए और इसके बाद उससे देखने लग गई वो life के प्रदी कितना positive है और कितना effort डाल रहा है यह देखकर वो भी इंस्पायर हो चुकी थी वो भी अपने life को अच्छा बनाना चाहती थी इन दोनोंने बहुत ही अच्छे से try किया पर फिर दूफान आ गया इस दूफान में रोज की real identity पूरे world को पैदा चल गए और जो James था उसके सब cause वेगरा सब कुछ तबाओ गया उसे उस island से भी निकाला गया वो रोज से बात करना चाहता था रोज भी उस island पर रुकने के लिए उसके लिए एक hope थी पर वो भी उससे चीन लिया गया अब ही एक दूसरे से मिलने पाएंगे इसी वज़े से सब insecurities इन्होंने अपने मन से निकाल ली रोज भागते भागते उसके पास आने लगी रोज जिस बिल्डी में रह रही थी उसी बिल्डी इसमें James जाना चाहता था उसने अपने कार्ड से जब payment किया तो उसे बहुत ही अच्छा लगा क्योंकि इस वर्ल्ड में वो अभी भी relevant है रोज इस वर्ल्ड में रही रही है इसी वज़े से इस वर्ल्ड में रहने का उसे hope मिल चुका है अब हैं पता है James को लाइफ में कोई भी problem आई तो वो ऐसा डर कर भागेगा नहीं फिर से वो सुसाइट करने का उसे मन में खयाल भी नहीं आएगा वो अच्छी दरह के से इससे डट कर लड़ेगा और फिर से अपने लाइफ एक ट्रैक पर लाएगा रोज की जो भी सब इनसे क्रीडिस थी ये James के वज़े से अब वो सब निकल चुकी है मुवी के लास्ट में एक दूसरे का हाथ इनों ने थामा था अब वो लाइफ को एक दूसरे के सहारे के साथ जीने वाले हैं आज मैं आप सब को थैंक्यू बोलना चाता हूँ कल मेरे थाउजन सब्सक्राबर हो गए और इतनी खुशी मैं बच्पन से मुझे कभी भी नहीं हुई थी ये मेरा ड्रीम है कि मैं हमेशा स्टोरिस सुनाता रहूँ इस ड्रीम को मैं हमेशा पर्शू करना जाता हूँ और आप सब मिलकर इसे एक reality में convert करने के लिए मुझे help कर रहे है मैं इस सब के लिए बहुत ही thankful हूँ मैं और एक चीज के लिए खुश हूँ कि हम सब ने एक community बना ली है हम सब यहां communicate कर सकते हैं क्योंकि हम सब की hobbies है में और एक subject पर हम सब बात कर सकते हैं यह एक बहुत ही beautiful चीज है अगर आप सब का support रहा तो इस community को और हम बढ़ा सकते हैं अगर आपको यह movie अच्छी लगयोगी तो फ्लीज इस वीडियो को like कर दीजेगा subscribe भी कर दीजे यानि कि आपको बहुत सारी movies मिलती रहे और आप इस community से जुड़िते रहे bell notification icon दबा दीजिए यानि कि आप कोई भी वीडियो मिस ना करें मैं आप से फिर से मिलूँगा और एक नई movie के साथ तब तक के लिए thank you और अपने आपका आप ख्याल रखिए